नमस्कार, वेब दुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। नेपाल में फिर भूकंप के झटके, अमेरिकी हेलीकॉप्टर लापता। नेपाल में मंगलवार को आए विनाशकारी भूकंप के बाद आज तड़के फिर भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। इस बीच भूकंप राहत सामग्री ले जा रहा अमेरिकी मरीन कोर का एक हेलीकॉप्टर लापता हो गया। इसमें आठ लोग सवार थे। अमेरिकी प्रशांत कमान के प्रवक्ता डेव एस्बर्न ने कहा, घटना चारिकोट नेपाल के नजदीक उस समय हुई जब हेलीकॉप्टर मानवीय सहायता और आपदा राहत अभियान संबंधी उड़ान पर था। अधिकारियों ने बताया कि यह हेलीकॉप्टर ने आपूर्ति गिराई और यह दूसरे स्थान के लिए जा रहा था। अजीत सिंह का कहना है कि मोदी खुद को रॉक स्टार समझते हैं। राष्ट्रीय लोकदल के प्रमुख चौधरी अजीत सिंह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर तंज कसते हुए कहा कि वह खुद को रॉक स्टार समझते हैं। मेरठ में किसान संवाद कार्यक्रम में शिरकत करने आए अजीत ने कहा कि नरेंद्र मोदी मंच पर भाषण देते समय ऐसे घूमते हैं मानो कि वो कोई रॉक स्टार हो। आकाशवाणी से मन की बात में भी मोदी केवल अपने मन की बात कहते हैं। अजीत सिंह ने कहा कि एक साल में गंगा की सूरत कहीं भी नहीं बदली है। देश का किसान आत्महत्या कर रहा है और प्रधानमंत्री है कि विदेशी दौरों में व्यस्त है। उत्तर कोरियाई रक्षा मंत्री को गोला दाग कर मौत की सजा। दक्षिण कोरिया की खुफिया एजेंसी ने कहा कि उत्तर कोरिया के रक्षा मंत्री योंग योक चोल को नेता किम जोंग उन का अनादर करने और उनकी वफादारी न करने के कारण एंटी एयरक्राफ्ट फायर के जरिए गोला दाग कर मौत की सजा दी गई। राष्ट्रीय खुफिया एजेंसी एन आई एस के उपनिदेशक हान की बियोम ने संसदीय समिति को बताया कि हजारों अधिकारियों ने योन को तीस अप्रैल को मौत की सजा पाते हुए देखा। योंग चोल को एक वर्ष से भी कम समय पहले पीपल्स आर्म्ड फोर्सेस का मंत्री नियुक्त किया गया था, लेकिन उसे औपचारिक सैन्य समारोह में झपकी लेते और कई मौकों पर किम जोंग उन से बहस करते देखा गया था।